बुर्हानपुर जुले में अवैद कॉलोनियों का जाल तेजी से फैर रहा है जिससे लेकर लगातार मुख्यमंत्रियों और जुला प्रशासन को शिकायते भी दी जा रही है इन अवैद कॉलोनियों के संबंध में पत्वकारों द्वारा खबरे प्रकाशुत कर गरीब और रासाहय लोगों की आवाज उठाई जा रही है ताकि उन्हें प्रशासन से न्याय मिल सके हालाकि इन खब्रों से बौकलाय कुछ अवैद कॉलोनाईसर पत्वकारों के खलाफ जूटे प्रक्रण दर्श कराकर उन्हें फसाने की कोशिश कर रहे हैं पत्वकार नौशाद नूर के खलाफ कॉलोनाईसर अब्दुल तारीक ने एक जूटी शिकायत की इस शिकायत में अब्दुल तारीक ने अपने करीबियों को गवा बना कर पत्वकार पर पैसे मांगने की बे बुनियाद आरोप लगाए हैं जो पूरी तरह से निराधार हैं पत्रकार नौशाद नूर के खलाफ जूटी शिकायत कुले कर शोहर के पत्रकारों में आक्रोश है बड़ी संख्या में पत्रकारों ने पुले सदिक्षब देवेंद्व पातिदाप से मुलकात भी की पत्रकारों ने जूटी शिकायत पर कारवाई की मांग की यह मामला तीस तारीक का है, तीस अगस्त का, तीस अगस्त को यह बिलिध है शेक शब्बीर, यह मेरे ओफिस में आए और इन्हों अपनी समस्य बताई कि इनके साथ में दोकादली उगूँ, दोकादली इस प्रकार होई कि बाहदापुरू में यह कादूनी कटी थी, मिलियने पेशन लेने के बाद भी रजिस्टी करके नहीं दे रहे, इन्होंने अपनी पिला मुझे बताए, मैंने इनकी पिला को समझते हुए, खबर जो है, अपने समझार पत्रूम में प्रकाशित किया, तो खबर प्रकाशित किने के बाद में, मुझे जो है, तो तारीक के दोस्त चार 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 दिन लोगों ने बेवकुप बनाएं और कोई बेट के समझता नहीं करें, इसके बाद ये भाए ने जंसमाई से लेकर शिकायत किये हैं, और अन्य समझार पत्रूम में इनकी खबर भी चली है, इससे जो है तो गौकला कर तारीक जो है, जो है कालोनाइजर उ मुझसे दो लाग रुपी की मान करिये जो जूती आरो मुझ पर लगाया है कि दो लाग रुपी की मान करिये मैंने पैसे नहीं दिया तो उन्होंने मेरे खिलाब खबर चाते है